Hello students, welcome again to learn with Ditiman. माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा नया syllabus जो है जारी हो चुका है और इस नए syllabus में क्या-क्या बदलाव हुए हैं इन सभी पर हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि यदि आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और syllabus आपको अच्छे से पता है तो आपकी तैयारी और ज़्यादा अच्छे से हो जाती है। तो तैयारी के लिए सबसे ज़रूरी है syllabus सामने होना। नया syllabus है, क्या-क्या चेंजमेंट आए हैं इसमें, हम सभी इस पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे लेवल वन, जो कक्षा एक से पांचवी तक के शिक्षक बनने के लिए syllabus जो है वो क्या है, जिसमें हम सबसे पहले देखते हैं बाल विकास साइकोलॉजी का syllabus, जो कि आपके 30 मार्क्स का आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो साइकोलॉजी के syllabus में यहाँ पर कोई भी नया टॉपिक ऐड नहीं हुआ है, लेकिन बस एक यही चेंजमेंट है कि यहाँ पर जो सेकंड यूनिट थी अधिगम की, उसे उठाकर इन्होंने फोर्थ यूनिट कर दी है, केवल यही बदलाव है। और इसके अलावा देखिए फर्स्ट यूनिट वही है जो पिछले syllabus में थी, जिसमें हम वृद्धि और विकास को पढ़ते हैं, विकास को प्रभावित करने वाले कारक, वंशानुक्रम और वातावरण। सेकंड यूनिट जो है व्यक्तिगत विभिन्नताएं और बुद्धि। थर्ड यूनिट जो है वो है कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, उसके साथ प्रतिभाशाली, सृजनशील, इनके बारे में। इसके अलावा समायोजन, एडजस्टमेंट और उसमें अध्यापक की क्या रोल है, ये सब हम पढ़ते हैं। फोर्थ यूनिट जो कि इन्होंने सेकंड से उठाकर फोर्थ कर दी है, अधिगम यानी लर्निंग, जिसको हमने चैनल पर बहुत अच्छे से इसे कर भी लिया है। चैनल पर जिन बच्चों ने syllabus के अकॉर्डिंग यदि नहीं देखा है तो देखिएगा, हमारी जो सेकंड यूनिट है जिनको इन्होंने अब फोर्थ यूनिट कर दी है वो लगभग समाप्त है और आप इसे अच्छे से देख सकते हैं, बिल्कुल नोट्स के रूप में आपको पढ़ाई गई है। उसके बाद है लास्ट यूनिट शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया, जहां हम शिक्षण विधियों के बारे में, एनसीएफ 2005, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, जिसमें टीचर का क्या रोल है, तो ये सब कुछ हम यहाँ पढ़ते हैं। तो देखिए साइकोलॉजी में आपका ज़्यादा चेंजमेंट नहीं है, दूसरी यूनिट को इन्होंने फोर्थ यूनिट कर दिया है, बस यही है, और पिछले साल जो syllabus था वही है। अब हम बात करेंगे लेवल वन वालों का मैथ का syllabus की, उसमें क्या नया ऐड हुआ है। अब देखिए ये है मैथ का syllabus, जिसमें मार्क्स जो है वो आपके 30 मार्क्स का ये गणित का आपका पूछा जाएगा और 30 मार्क्स का ही पर्यावरण अध्ययन का पूछा जाएगा। ज्यादा जो चेंजमेंट है वो आपके पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत किया गया है। मैथ में देखते हैं तो देखिए एक करोड़ तक की पूर्ण संख्या, स्थानीय मान, तुलना, जोड़, गुणा, भाग, ये सब पूछा जाएगा फर्स्ट यूनिट में। सेकंड यूनिट में भिन्न की अवधारणा, एलसीएम, एचसीएफ, मिश्र भिन्न, ये सब कुछ पूछा जाएगा। नेक्स्ट थर्ड यूनिट जो है वो आपके औसत लाभ, हानि, सरल ब्याज, नेक्स्ट यूनिट जो है उसके अंदर जो रेखा, रेखाखंड, कोण, कोण कितने प्रकार के होते हैं, लंबाई, धार, धारिता, समय, क्षेत्र मापन, इनकी मानक इकाइयां, उनके संबंध, परिमाप। नेक्स्ट यूनिट गणित की प्रकृति और गणित की भाषा, सामुदायिक गणित, आंकड़ों आंकड़ों का प्रबंधन। इसके बाद औपचारिक अनौपचारिक विधियों द्वारा मूल्यांकन यानी शिक्षण विधियां जो हैं वो पढ़नी है, निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण ये आपको पढ़नी है। तो मैथ में जो सिलेबस है वो पहले की तरह ही है, बस आपको करना है कि जो कक्षा एक से पांचवी तक आरबीएसई की जो बुक जो है वो स्कूल्स में लगी हुई है, उसी के अकॉर्डिंग आपका सिलेबस जो है वो निर्धारित किया गया है। कक्षा एक से पांचवी तक की आपको सभी पुस्तकें पढ़नी होंगी और जो प्रश्नों का कठिनाई स्तर है वो टेंथ लेवल तक का होगा। अब हम बात करेंगे EVS यानी पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत क्या नया ऐड हुआ है, जिसमें बहुत ज्यादा ऐड कर दिया गया है। ये है आपका पर्यावरण अध्ययन का, जो कि 30 मार्क्स का आपका पूछा जाता है लेवल वन के अंतर्गत। तो फर्स्ट यूनिट परिवार, सेकंड यूनिट वस्त्र और आवास, थर्ड यूनिट व्यवसाय। यहाँ आपका जो है वही पिछले सिलेबस के अकॉर्डिंग ही है, बस इसमें देखिए थर्ड यूनिट जो व्यवसाय है इसमें राजस्थान के संदर्भ में उद्योग और हस्तकलाएं, उपभोक्ता संरक्षण की आवश्यकता, सहकारी समितियां, ये नया ऐड हुआ है। फोर्थ यूनिट में देखिए नया क्या है, ये सार्वजनिक स्थल जैसे विद्यालय, चिकित्सा, ये सब कुछ पुराना है। उसके बाद नया है संसद, विधानसभा, राजस्थान के जिले, राजस्थान में पंचायती राज, ये बिल्कुल नया ऐड है और जिसको आपको अब नए तरीके से पढ़ना होगा। उसके बाद जो राजस्थान की संस्कृति है, सभ्यता संस्कृति, वहां से संबंधित आपका सब कुछ आएगा जो कि नया यहाँ पर कर दिया गया है। और वो क्या है, जिसमें राष्ट्रीय प्रतीक, राष्ट्रीय पर्व, दुर्ग, महल, स्मारक, राजस्थान की विभूतियां, खान पान, आभूषण, लोकोक्तियां, राजस्थान के लोक देवता, ये सब कुछ पढ़ना होगा। बिल्कुल नया है और क्योंकि पहले से ही पता था कि राजस्थान का जीके जो है वो यहाँ जोड़ा जाएगा। तो देखिए इसी तरीके से क्वेश्चन जो है यहाँ से आपके पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है परिवहन और संचार, जो कि पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग ही है। अपने शरीर की देखभाल, ये भी उसी तरीके से है। सजीव जगत, ठीक है, तो यहाँ पर नया शामिल है कि जो संरक्षित वन क्षेत्र और वन्य जीव, जिसमें राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभयारण्य, बाघ संरक्षित क्षेत्र, विश्व धरोहर, ये सब कुछ पूछा जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है जल का। और देखिए और नया क्या ऐड हुआ है, ये दोनों यूनिट जो है वो नई ऐड हुई है, हमारी पृथ्वी और अंतरिक्ष, जिसमें सौर परिवार, भारत के अंतरिक्ष यात्री। उसके बाद पर्वतारोहण, जिसमें पर्वतारोहण में कठिनाइयां एवं काम करने वाले औजार, भारत की प्रमुख महिला पर्वतारोही, ये बिल्कुल नया है जो कि आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट जो है वो पर्यावरण अध्ययन से संबंधित जो आपके अधिगम सिद्धांत हैं, क्षेत्र है पर्यावरण अध्ययन का, ठीक है, तो ये सब कुछ आपको पढ़ना होगा जो कि शिक्षण विधियों के अंतर्गत आता है। और सिलेबस जो है वो बिल्कुल कक्षा एक से पांचवी तक जो राज्य सरकार द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम है।
जो कि 2019-20 में जो भी पुस्तकें स्कूल में लगी हुई थी एक से पांचवी तक, तो आधार वही होगा, कठिनाई स्तर जो है वो टेंथ लेवल का होगा, ठीक है। तो इसके अलावा आपकी जो हिंदी लैंग्वेज है और इंग्लिश लैंग्वेज है वो बिल्कुल एज इट इज ऐसी ही है, वहाँ पर कोई भी चेंजमेंट नहीं हुआ है। ज़्यादा चेंज जो है वो किसमें हुआ है, पर्यावरण अध्ययन में हुआ है और थोड़ा सा गणित में हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।